नमस्कार इन खबर में आपका स्वागत हैं ये हैं छपरा के जाने माने स्नायक कैचर मनमोहन उर्फ भूअर और उम्र है पचीस साल सापों के जख्म को ठीक करना उनकी सेवा करना इनका पैसन है और पिछले दस साल से ऐसे ही करते चले आ रहे थे रक्षा बंधन के दिन यानि की 22 अगस्त को इन्हें सूजी कि क्यों न जिन सापों के बीच रहते हैं उन्हें राखी बधवाए लिया जा उन्होंने अपनी बहन से राखी बाढ़ने को कहा आप वीडियो में देख रहे हैं कि वहाँ पे भीड भी है और बहन पूच के साइड जो ये पकड़े हुए हैं राखी बाढ़ रही होती है इसी बीच एक साप जो है उनको डस लेता है उंगली को और फिर अफरा तफरी मत जाती है सुभाविक सी बात है जान करके बहुत ही दुख होगा कि जिन सापों के बीच भूअर रहते थे उनका इलाज करते थे उनके जख्म ठीक करते थे उसी के काटने से रक्षबंधन के दिन ही उनकी मौत हो गई इसलिए खत्रों से मत खेलिए संभल के रहिए इन जीवों का कोई भरोसा नहीं कब क्या सुझे और कब उन्हें खुद ही खत्रा महसूस होने लागे उसी पालक से जो उसकी सेवा कर रहा होता है अब उनके घर में कोहराम मचा हुआ है उनकी साधी नहीं हुई थी लेकिन जो भी उनके जानने वाले हैं या बहन है रूरों करके बुरा हाल है कि जिन दो भी सेलों नागों को वो राखी बढ़वा करके प्यार का पैगाम दे रहे थे उसी के काटने से हो गई उनकी मौत तो आप रहे ने बेखबर देखते रहे हैं इनकबर थैंक यू इनकबर चानल को सब्सक्राइब करें